Hello, good morning everyone. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे थे स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस। आप लोगों को याद होगा जब हम लोगों ने पिछला पार्ट वन किया है स्पीड टाइम डिस्टेंस का, तो वहाँ पे किस प्रकार के कुछ क्वेश्चंस किए थे, कैसे कैसे क्वेश्चंस थे और कैसे उनको हल किया था। तो उसी रिदम को हम लोग जारी रखते हुए जहाँ पे हम लोगों ने पार्ट वन को ख़त्म किया था वहीं से वापस शुरू करने जा रहे हैं। आज के क्वेश्चन जो अपना थीम रहेगा मेन इस वीडियो का, वो ये रहेगा कि एक कोई व्यक्ति किसी निश्चित चाल से कोई कहीं जाता है, वापस आता है, अगर उस चाल में कुछ कमी या बढ़ोतरी कर दूं, यानी चाल को एक बार बढ़ा दूं या कम कर दूं, जो टाइम का फ़र्क आता है वो दिया हुआ हो, कितनी चाल बढ़ाई और कितनी चाल नहीं बढ़ाई है वो दिया गया हो, तो दूरी कैसे निकालेंगे और वो चाल कैसे निकालेंगे। फॉर एग्जाम्पल, पहला क्वेश्चन जैसे अपने पास आज का है, ये कह रहा है कि एक व्यक्ति निश्चित दूरी को स्कूटर से तय करता है, फिर कह रहा है कि अगर वो चाल को तीन किलोमीटर से बढ़ाता है तब तो उसको 40 मिनट कम लगता है। ये बोल रहा है कि अगर चाल को दो किलोमीटर से घटा देता है तब उसको 40 मिनट ज़्यादा लगता है। तो वो दूरी ज्ञात करो और सबसे पहले तो अपने को चाल ज्ञात करनी पड़ेगी, वो एक्चुअल चाल क्या थी जिसमें तीन को बढ़ाया है और दो को कम किया है। मैंने चाल को एक बार क्या मान लिया, एस माना। सिंपल सा तरीका है, वही फॉर्मूला है जो हम लोग पिछले लेसन में यूज करते आए हैं कि स्पीड वन गुणा स्पीड टू बटा speed one minus speed two गुणा समय, यानी चाल दोनों चालों का गुणा बट्टा दोनों चालों का अंतर और गुणा में समय बराबर दूरी। यही हम लोग पिछले लेसन में यूज किए हैं। यहाँ देखते हैं चाल वन को मैंने क्या माना, स्पीड, यानी उस स्कूटर की जो चाल है वो एस है। चाल को बढ़ाया कितना, तीन, तो दूसरी चाल हो गई एस प्लस तीन। दोनों चालों का अंतर तो तीन किलोमीटर है और समय लगा है चालीस मिनट। यहां तक क्लियर है। यही तरीका था अपना, चाल वन गुणा चाल टू बट्टा <coughs> दोनों चालों का अंतर गुणा समय। यहां तक हमने निकाला। इसी प्रकार दूसरा भी यही होगा, चाल तो सेम ही है दोनों की एस, दूसरी बार में क्या किया इसने, दो किलोमीटर से कम कर दिया तो एस माइनस टू अंतर दो का गुणा चालीस बटे साठ। इससे भी क्या आएगी, वही दूरी आएगी और वही चाल आएगी। चाल मतलब ये एस का मान। अब तो क्वेश्चन में कुछ बचा ही नहीं है, पहली चाल के बराबर में दूसरी चाल, क्योंकि दोनों फॉर्मूले किसके हैं, निकाल तो दूरी ही रहे हैं, चाहे ए से निकालो चाहे बी से निकालो, यानी ए से बी तक की दूरी निकाल लो या बी से ए तक की दूरी निकाल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। जब दूरी की दोनों फॉर्मूलों से सेम दूरी आ रही है तो हम क्या करेंगे, इसको दोनों को इक्वल में रखेंगे। मैंने क्या किया, पहली चाल थी एस, दूसरी एस प्लस थ्री बट्टा तीन गुना चालीस बटे साठ। दूसरे प्रकार का क्वेश्चन मतलब ये बोल रहा है कि माइनस टू होगी तो एस एस माइनस टू बट्टा टू गुना चालीस बट्टे साठ। अब इसको सोल्व करते हैं, एस का मान निकालते हैं सबसे पहले, चालीस बट्टे साठ से चालीस बट्टे साठ कैंसिल हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई किया मैंने इनको, तो एस से एस को काट दिया, इधर आ गया टू एस प्लस सिक्स, इधर आ गया थ्री एस माइनस सिक्स। इस थ्री एस को इधर लेके आ गया, क्या आ गया माइनस एस, और इस सिक्स को इधर लेके क्या आ गया माइनस ट्वेल्व, माइनस माइनस हो गया प्लस, तो एस के इक्वल में क्या आ गया ट्वेल्व। एस के बराबर ट्वेल्व मतलब चाल बारह थी, फिर तीन बढ़ाया तो दूसरी चाल हो गई पंद्रह और अंतर आया चालीस मिनट का। दूसरी बार कंडीशन टू में क्या था, चाल बारह है, दो कम की तो चाल हो गई दस और अंतर आया फिर चालीस मिनट का। कोई फर्क नहीं है। सोल्व करते हैं, इस बारह को इधर एस की जगह रख देता हूँ मैं, क्या आएगा बारह गुणा पंद्रह बट्टे तीन गुणा चालीस बट्टे साठ, काट दिया, छः दूने बारह, पाँच तिरी पंद्रह, पाँच चौक बीस और बीस में दो से गुणा कर दो क्या आ जाएगा चालीस। तो जो दूरी आई अपने पास कितनी आई, चालीस किलोमीटर। कोई खास फर्क नहीं पड़ा है, सेम वही तो है। एस की जगह रखा बारह, एस प्लस तीन हो गया पंद्रह, बारह प्लस तीन पंद्रह, अंतर था तीन का, गुणा चालीस बट्टे साठ। यही तो किया है यहाँ पर भी मैंने, इधर वाले में रख के देख लो, एस बारह, एस माइनस दो दस बट्टे दो, ये आ गया पाँच, और इधर काट दो क्या आ गया चालीस बट्टे साठ, जीरो से जीरो गया, छः दूने बारह, चार दूने आठ और आठ पंजो चालीस। कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं थी, आसान चीज़ थी एकदम से, और आसानी से आप इसको हल कर सकते हैं। थोड़ा सा दिमाग में ये रखना है कि चाल बढ़ने और घटने की वजह से जो टाइम में फ़र्क आया है वो तो एक एक्चुअल पर्टिकुलर चाल थी, उससे बढ़ने घटने से तो आया है। सबसे पहले उस चाल को निकालना है। उस चाल के आने के बाद में चाल वन गुणा चाल टू बट्टा चाल वन माइनस चाल टू गुणा समय बराबर दूरी, ये फॉर्मूला अपना रामबाण है इसे क्वेश्चंस के लिए, जो हम लोग डायरेक्ट सीधा इसको हल कर सकते हैं। यहाँ तक मेरे ख्याल से किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से हल कर सकते हैं आप लोग इसको। अब चलते हैं हम लोग यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसी प्रकार का एक क्वेश्चन और करते हैं।
ये कह रहा है कि अगर एक व्यक्ति अपनी चाल को, अगर एक व्यक्ति है जो अपनी चाल को 20 किलोमीटर प्रति घंटे से बढ़ा देता है, यानी 20 किलोमीटर प्रति घंटे से बढ़ाता है तो उसे एक घंटा कम समय लगता है, तो उसकी वास्तविक चाल क्या होगी? क्वेश्चन में कुछ फर्क है? कोई फर्क नहीं है। एक नई चीज इस बार दे दी इसने, वो क्या दे दी कि दूरी दे दी। चाल मान लिया, पहली चाल एस है, दूसरी 20 बढ़ा दिया तो आ गई एस प्लस बीस। अंतर दोनों चालों का 20 किलोमीटर है क्योंकि 20 ही बढ़ाया है, समय एक घंटा है और बराबर आ गया 600। कुछ लंबी चौड़ी कहानी नहीं है। अब इसको आसानी से हल हम लोग कर सकते हैं। कैसे हल करेंगे वो देख लेते हैं, आ जाओ। चाल को एस लिखा, दूसरी चाल एस प्लस बीस आ गया, दोनों का अंतर 20 गुणा एक घंटा मतलब 60 मिनट, तो साठ बट्टे साठ एक हो जाएगा, बराबर में 600। क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ये 20 जाके 600 से गुणा गया और अपने पास आ गया S square plus twenty S plus बारह हज़ार। अब यहाँ पे अगर आप चाहते हो कि इसको मैं क्वाड्रिक इक्वेशन में जाके सोल्व करूँ, S square plus twenty S minus बारह हज़ार इक्वल टू जीरो, फिर वो X minus Y minus Z minus S minus जो भी लफड़ा लिमका जो भी है वो सब करने से अच्छा क्या है, ऐसे क्वेश्चंस में समय बचाने के लिए आप ऑप्शंस उठाओ। जैसे मैंने सबसे ए ऑप्शन 80 उठाया तो आठ का स्क्वायर चौंसठ हो गया तो चौंसठ सौ, और बीस को आठ से गुणा करो सोलह, एक सौ साठ और सोलह सौ, दोनों को जोड़ा कितना हुआ आठ हज़ार, जबकि है कितना बारह हज़ार, नहीं बैठ रहा। बी उठाओ, बी उठाया दस का स्क्वायर दस हज़ार और बीस को सौ से गुणा करो दो हज़ार, दस हज़ार और दो हज़ार मिल के आ गया बारह हज़ार। तो अपना आंसर क्या हो जाता है यहाँ पर बी। कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं है मेरे ख्याल से। ऐसे क्वेश्चंस में हमेशा अवॉइड कीजिए कि क्वाड्रिक इक्वेशन में जाने की बजाय आप इनको सीधा ऑप्शन रख के हल कर लें। लेकिन वो बेसिक जो चीज़ थी उसको हमेशा दिमाग में रखना है। बेसिक क्या था, चाल वन गुणा चाल टू बट्टा चाल वन माइनस चाल टू गुणा समय इक्वल टू दूरी। अगर दूरी दी रहती है तब तो कोई बड़ी बात है ही नहीं, अगर दूरी नहीं दी रहती है तो उसको थोड़ा सा आपको ध्यान में रख के सोल्व करना है।
एक क्वेश्चन और करते हैं, यह भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये बोल रहा है कि एक व्यक्ति किसी निश्चित दूरी को कार से तय करता है। सबसे पहले तो बोलता है कि 10 किलोमीटर से बढ़ाता है तो उसको एक घंटा कम समय लगता है। 10 से बढ़ाया एक घंटा कम लगा। क्वेश्चन को समझना है। फिर बोल रहा है कि वो गति 20 से बढ़ाता है, दोनों बार बढ़ा रहा है और 45 मिनट और कम लगते हैं। 45 मिनट और कम लगने का मतलब है, इस और वर्ड को समझना है आपको। 45 मिनट और कम लगने का मतलब है एक घंटा तो कम लग ही रहा था, उसके अलावा 45 मिनट और कम मतलब 60 मिनट एक घंटे वाली और 45 मिनट और, टोटल कितनी मिनट हो गई? 105 मिनट, यानी एक घंटा 45 मिनट, एक सही तीन बट्टा चार घंटा। क्लियर है कहानी? अब आते हैं आगे। ये तो था क्वेश्चन को समझना। सबसे पहले आदमी को क्या होना चाहिए, अपने को क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ आनी चाहिए कि हाँ क्वेश्चन में एक्चुअली में हो क्या रहा है। अब इसको सोल्व करते हैं। क्या से सोल्व करेंगे? सबसे पहले मान लिया चाल है एस, बढ़ाया किससे? एस प्लस दस बट्टा दस गुणा एक बराबर किसके है? दूसरी चाल एस बढ़ाया किससे? बीस से, अंतर बीस गुणा समय कितना था? एक सौ पाँच बट्टे साठ। समय कितना था? एक सौ पाँच बट्टे साठ। तो क्लियर है ये चीज़, आसानी से आप देख सकते हो इसको कि कैसे क्या करना है। अब इसको सोल्व कर लेते हैं। सोल्व करेंगे तो कैसे करेंगे, देखो वही चीज़ करेंगे। पहली चाल एस, दूसरी दस किलोमीटर से बढ़ा दी तो एस प्लस दस बट्टा दस गुना एक घंटा बराबर में किसके है? कॉमन चाल एस बढ़ाई किससे? एस प्लस बीस से बट्टा बीस और गुणा पैंतालीस मिनट और का मतलब है एक घंटा ये और पैंतालीस मिनट ये, यानी एक सौ पाँच बट्टे साठ, पंद्रह से काट दिया आ गया सात बट्टे चार। अब तो अपना सिंपल सी बात सबको पता ही है, क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई। क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई। इधर आ गया चार दोने आठ, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये आ गया आठ एस, दस को आठ से गुणा करेंगे अस्सी, क्योंकि ये एस एस तो कैंसिल हो गया, इसका तो मतलब ही नहीं बचता। इधर एक है तो कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन ये सात है, इस सात को इससे गुणा करे आ जाएंगे सात एस, और बीस को सात से गुणा करो एक सौ चालीस। ये सात एस इधर प्लस का है, इसको उठा के इधर लाओगे किसका हो जाएगा? माइनस का। आठ एस में से सात एस गया, क्या बचा? एस। ये अस्सी इधर प्लस का है, इसको उधर ले जाओगे माइनस का। एक सौ चालीस में से अस्सी गया, क्या बचा? साठ। तो चाल आ गई अपने पास में कितनी?
साठ किलोमीटर। ये किसका मान आया है? एस का मान आ गया। अब क्या निकालनी है? दूरी। दूरी निकालनी है तो एस का मान रख दो यहाँ पे, एस गुणा एस यानी साठ और दस सत्तर बट्टे दस गुणा एक, जीरो से जीरो गया, सात छक बयालीस और जीरो आ गया चार सौ बीस किलोमीटर। क्वेश्चन में क्या करना था? नया कुछ भी नहीं है। अभी तक जो चीज़ें हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं उसी को थोड़ा बहुत घुमा फिरा के बार बार पूछा जा रहा है। दिमाग में ये रखनी है बात कि अगर चाल बढ़ा के घटा के देता है तो समय को गुणा करके इक्वल में रख के सबसे पहले चाल को निकालो, जो एस माना है हमने उसको निकालो। उस एस को मानने के बाद में समझना है कि कैसे चीज़ को आगे सोल्व करोगे और कैसे चीज़ें नहीं सोल्व करोगे। उसके बाद में आप दूरी निकाल सकते हो। तो यहाँ तक हम लोगों ने एक पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन किए हैं कि अगर आप से कोई चाल बढ़ा चढ़ा के दे दी जाती है तो उसको आप सोल्व कैसे करोगे। तो यहाँ दोनों तरफ भी रखोगे मान तो भी आंसर आ जाएगा। तो इस चैप्टर में हम लोग इस वीडियो में सिर्फ तीन ही क्वेश्चन रखे हैं ताकि एक एक अलग अलग टाइप के जो कॉन्सेप्ट हैं आपके वो क्लियर हो जाए कि चाल को अगर प्लस माइनस कर दिया जाए तो दूरी और चाल को कैसे निकालेंगे। तो thank you so much guys. और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। इसके अलावा आपको मैथमेटिक्स के किसी भी टॉपिक का कोई भी क्वेश्चन हो नहीं समझ आ रहा है तो आप मुझे कमेंट में कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उसको हम लोग डिस्कशन करेंगे। एक बार हम लोग मैथ्स का पूरा सिलेबस कर लें, उसके बाद में आपके लिए डेली 50 मिनट या एक घंटे का एक टेस्ट रखा जाएगा अपने इस चैनल पे, जिस पे डेली 40 क्वेश्चन होंगे 60 मिनट में सॉल्व करने के लिए। तो एक बार हम लोग पहले पूरे सिलेबस को कवर करते हैं, फिर उस पर हम लोग बात करेंगे। अब डेली आप लोगों को दो दिन के अंदर, आज जैसे Speed Time Distance का एक वीडियो ये है, पार्ट टू आ गया, पाँच पाँच पार्ट में हर चैप्टर को हम लोग ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। तो thank you so much guys.